Welcome back to my YouTube channel paper hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र गोरखपुर यूनिवर्सिटी से है, मतलब कि डीडी यूनिवर्सिटी गोरखपुर है, उन छात्रों के लिए 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा जो पेपर अभी आपका हाल ही में होने वाला है। Bsc 2nd year वालों याद रखना, Botany का 3rd paper है। फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर मैं पहले से अपलोड कर रखा हूँ, ये 3rd paper है। आप केमिस्ट्री, जूलॉजी, Botany, फिजिक्स के 2022 में आने वाले क्वेश्चन देख सकते हैं। मैं जो क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में हमें बताइए, मैं आपसे वादा करता हूँ कि एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और जो जो क्वेश्चन बता रहा हूँ आपको पहले बताऊंगा मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन क्या है, मतलब आपको पढ़ना क्या है, बस इसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा उससे कम इंपॉर्टेंट, मतलब पढ़ के जाना है, मतलब एक बार पढ़ लेना है बस, क्योंकि यदि क्वेश्चन वो गलती से भी आ जाए तो आप उसको बना बना कर कर दें, लेकिन जो मोस्ट इंपोर्टेंट है पहले उनकी बात करेंगे, ठीक है। तो पहले सबसे पहले बात करो इस क्वेश्चन की, जैसे सॉइल और वाटर का प्लांट से क्या संबंध होता है, हमसे ये पूछता है soil water in relation to plants, ठीक है ना। इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा कि सॉइल मतलब कि मृदा और जल का प्लांट में क्या रिलेशन है, क्या संबंध होता है, ठीक है। प्लांट का मृदा और जल से क्या संबंध होता है, इस तरीके से पूछेगा। एक क्वेश्चन इस पर टिक लगा लो। उसके बाद में आपसे पूछता है, याद रख लेना, उसके बाद में आपसे विटामिन्स मोस्ट इंपोर्टेंट है। विटामिन्स क्या होते हैं, विटामिन्स के कितने टाइप होते हैं, कितने प्रकार के विटामिन होते हैं, आप इसको पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। न्यूक्लिक एसिड को आप पढ़ेंगे, nucleic acid is most important है, ठीक है, पढ़ेंगे, याद रखिए। और आपको एक दिख रहा है मैक्रो और एक होता है माइक्रो तत्व जो पौधे के अंदर पाए जाते हैं, मैक्रो और माइक्रो तत्व दोनों को देखेंगे। उसके बाद में आप देखेंगे विसरण किसे कहते हैं, विसरण मोस्ट इंपोर्टेंट है, शॉर्ट में आपसे पूछेगा विसरण, परासरण को भी देख लेना साथ में, ठीक है। और आपसे एक एक आता है जल का अवशोषण, जैसे पौधे में जल का अवशोषण किस तरीके से होता है, इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। तो आपसे याद रखना दो प्रकार से होता है, एक होता है सक्रिय अवशोषण, एक होता है निष्कर्षीय अवशोषण। दोनों को आप अच्छी तरीके से पढ़ लेना। आप ये पढ़ेंगे ना जल का अवशोषण किस तरीके से होता है तो आप पूरा तरीके से सीख जाएंगे, कोई इशू नहीं है। उसके बाद में मोस्ट इंपोर्टेंट टिक लगाना, ये वाला मोस्ट इंपोर्टेंट है, जैसे कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। और जैसे ही आपका पेपर होगा आप हमारे WhatsApp number seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट पर हमें तुरंत मैसेज करेंगे, याद रखना आप तुरंत मैसेज करेंगे, मतलब कि उस पर आपको फोटो भेज देना है उस पेपर का, ठीक है। जो भी आपका पेपर स्टार्ट हो, जब भी पेपर हो जाए तुरंत हमें भेजिए, सबसे पहले भेजिए यार, ठीक है। हम आपकी इतनी मदद कर रहे हैं तो आपको बस इतना काम तो करना चाहिए ना। आपके लिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं तो आप हमें इतना करेंगे। उसके बाद में आता है, देखिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, आप इसको पढ़ के जाएंगे। बाष्प उत्सर्जन दो प्रकार का होता है, एक होता है खुला रंध्र, एक होता है बंद रंध्र। इन दोनों को अच्छी तरीके से आप पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। एटीपी का निर्माण किस तरीके से होता है, आप इसको पढ़ के जाएंगे, ठीक है।
अब देखो श्वसन इज मोस्ट पे लगाना, इसको मोस्ट पर, मोस्ट इंपोर्टेंट पे लगाना। श्वसन क्या होता है, मतलब कि जो रेस्पिरेशन होता है वो किस प्रकार से होता है। अब देखो दो प्रकार से होता है, एक ना ऑक्सी, एक होता है अनऑक्सी श्वसन। दोनों दोनों प्रकार के श्वसनों को पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये वाला भी मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ये वाला आपसे अथवा में जरूर पूछेगा कि सी थ्री प्लांट और सी फोर प्लांट, जिसे थ्री चक्र, जिसे कैल्विन चक्र के नाम से जानते हैं, आप इसको बताइए। एक ये वाला मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको मोस्ट पे लगा देना। ये है आपका पादप वृद्धि हार्मोन कौन कौन से होते हैं, मतलब कि पौधा किस तरीके से ग्रो करता है, वृद्धि कैसे करता है, प्लांट ग्रो, ठीक है, इस तरीके से आपसे पूछेगा हार्मोन। ये सबसे ज्यादा एक आपसे ये पूछता है कि जिबरेलिन्स वगैरह, ऑक्सिन और इथाइलिन, ये तीन हार्मोन्स होते हैं जो पौधे को वृद्धि करने में सहायक होते हैं, मतलब कि काफी भूमिका निभाते हैं। इन दो इन दो इनमें से कोई भी जो भी आपके गैस पेपर नोट्स में है आप उसको पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद में ये कार्बोहाइड्रेट्स इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इस पर टिप लगा लो, कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ को जाओगे, प्रोटीन पढ़ के जाओगे। प्रोटीन कई प्रकार के होते हैं, एक होता है प्रोटीन होता है प्राथमिक, जिसे हम प्राइमरी प्रोटीन बोलते हैं, उसकी संरचना पूछ लेता है, प्रोटीन की संरचना पूछेगा। प्रोटीन की संरचना के अंदर प्राथमिक प्रोटीन और सेकेंडरी प्रोटीन, मतलब कि प्राथमिक प्रोटीन तो आता ही आता है, ये तो आपको पता ही होगा, इसको आप अच्छी तरीके से याद करेंगे प्रोटीन को, ठीक है। और वहीं आपसे बनता है एक क्वेश्चन बनता है, मैं आपको दिखा दूंगा, एक बनता है टेट्रे टेटरी प्रोटीन, एक होता है प्राथमिक प्राइमरी प्रोटीन, एक होता है टेट्रिक प्रोटीन, इन दोनों को देख लेना। उसके बाद में जो बसा होते हैं, बसा जानते हो, बसा के प्रकार कितने होते हैं प्लांट में, उनके गुणों को देख लेना अच्छी तरीके से, मोस्ट इंपोर्टेंट है। बसा होती क्या है, पहली बात तो बसा होती क्या है, बसा के कितने प्रकार होते हैं और उनके गुण के बारे में याद करेंगे, ठीक है। और एक याद रखना, इतना पढ़ेंगे। और इंसुलिन को इंसुलिन के कार्बोहाइड्रेट छोड़ता है। एंजाइम क्या होता है, एंजाइम के गुण के बारे में पढ़ेंगे। एंजाइम देखो, एंजाइम के प्रकार जब आप पढ़ेंगे तो को एंजाइम, एपो एंजाइम, इनके बारे में आप पढ़ो को देखो, वही मिलेगा आपको देखने के लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। डीएनए आरएनए में अंतर और डीएनए आरएनए की संरचना को याद कर लेना मोस्ट इंपोर्टेंट है। एंजाइम के वर्गीकरण और नाम पद्धति के बारे में यहाँ पूरा क्वेश्चन वही देखने को मिलेगा जब एंजाइम के प्रकार वगैरह देखोगे। उसके बाद में सी फोर चक्र को आप देख लेना, हैच स्केल चक्र जिसे बोलते हैं, इसको आप देखेंगे, ठीक है। उसके बाद में आता है ये ये सिंपल एक बार पढ़ के जाना है, ये जो आपको बता रहा हूँ ये, अब उसके बाद में एक मैं आपको पहले बताता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद में आप देख लेना जेड डीएनए की संरचना के बारे में। ये वाला जो आप देख रहे हैं दीप्ति कालिता मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट पे लगा देना ये दीप्ति कालिता को, जिसे हम फोटो पेरिडियम्स कहते हैं, ठीक है। अब इसको पढ़ेंगे, कई टाइप से होता है, जैसे एक होता है शॉर्ट टर्म प्लांट, एक होता है लॉन्ग डे प्लांट, एक होता है डे नेचुरल प्लांट। ये तीन टाइप से इसमें क्रियाएं होती हैं, तीनों टाइप की क्रियाएं आप याद करेंगे, ठीक है। अब मैं लास्ट में बस बस यही है और बाकी फोटो आ, मैंने आपको प्रकाश संश्लेषण के बारे में बता ही रखा है कि लाइट की रिएक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस, ठीक है, जैसे बोलते हैं, तो इसको आप पढ़ लेंगे। अब देखो, अब आपको पढ़ के क्या क्या जाना है। अब लास्ट में आपको इतना पढ़ लिया, याद कर लिया, बस एक बार आप पढ़ इनको लेना। जैसे ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है, ग्लाइकोलाइसिस के बारे में पढ़ लेना, बस ये बोलूँगा। और लास्ट में मैं आपसे कहूँगा कि जो आ, कह सकते हैं बस्तीकरण क्या होता है, आप इसको पढ़ लेना है। और इमर्सन प्रभाव को पढ़ लेना है, क्योंकि ये रेड ड्रॉप बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको मोस्ट पे लगा देना। और उसके बाद मुंज की परिकल्पना को आप एक बार पढ़ के जाएंगे और बिंदु स्राव को पढ़ के जाएंगे, बस इतना और पढ़ लेना, जैसे पढ़ के चले जाना। यदि गलती से ये क्वेश्चन आ जाए तो आप इसको बना बना के कर आओ, बस इसलिए, ठीक है। और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में आप बता देना। इतने क्वेश्चन पढ़ लो, बाकी कुछ मत देखना, पूरा पेपर यहीं छपेगा। आप यहाँ से लाएंगे 85% प्लस, मतलब कि 85% आपको देखने को मिलेगा। आप Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर लो, और Paper Hacker को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। हमारे अनदर चैनल जैसे कि B A by, B S C by, B com by, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video, bye bye.